नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Reports India. Maharashtra की ताजा सियासत पर सुप्रीम कोर्ट का सबसे बड़ा फैसला आ गया है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला देते हुए कहा है कि 27 नवंबर यानी कल शाम 5 बजे तक शक्ति परीक्षण होना चाहिए। बीजेपी के पास बहुमत साबित करने के लिए 30 घंटों का समय है। Maharashtra विधानसभा में फ्लोर टेस्ट कराया जाएगा, जिसका लाइव प्रसारण होगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि विधायकों को शपथ प्रोटेम स्पीकर दिलवाएगा। इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट संवैधानिक मुद्दों पर सुनवाई को 6 हफ्तों के बाद शुरू करेगा। सुप्रीम कोर्ट में इस दौरान शिवसेना की तरफ से अनिल देसाई, गजानन कार्तिकर, कांग्रेस के मुकुल वासनिक, केसी वेणुगोपाल और Prithvi Raj Chavan मौजूद रहे। इसके अलावा कपिल सिब्बल, अभिषेक मनु सिंघवी समेत कई वकील भी अदालत में मौजूद रहे।
हम तुरंत इतवार को ही माननीय सर्वोच्च न्यायालय में हम आए थे। हमने एक याचिका दर्ज की थी, एक पिटीशन फाइल किया था तीनों पार्टियों ने मिलकर, शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस पार्टी ने मिलकर एक पिटीशन दायर किया था। हम धन्यवाद देते हैं सर्वोच्च न्यायालय को कि उन्होंने इतवार को ही हमारी बात सुनी, फिर सोमवार को हमारी बात सुनी और आज अपना फैसला दिया है। एक अंतरिम फैसला है।
लेकिन रोचक बात यह है कि इन सब मुद्दों पे जबरदस्त विरोध हुआ था। एक एक मुद्दे पे कहा गया था कि प्रोटेम स्पीकर नहीं होना चाहिए, नॉर्मल स्पीकर होना चाहिए। कहा था कि कम से कम हमको 12 दिन दो, 14 दिन दो, 10 दिन दो, 8 दिन दो, 4 दिन दो। कहा था कि आप स्पीकर के अधिकार क्षेत्र में आ सकते हैं। तो ये पहला मुद्दा है कि इसमें उच्चतम न्यायालय ने बिल्कुल नकारा।
Justice NV Ramana, justice Ashok Bhushan, justice Sanjiv Khanna की बेंच ने यह फैसला सुनाया है। कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से बेहद खुश है, लेकिन बीजेपी को सुप्रीम कोर्ट के फैसले से झटका लगा है। कल होने वाले फ्लोर टेस्ट में गुप्त मतदान नहीं होगा, इसका लाइव प्रसारण किया जाएगा। Devendra Fadnavis सरकार को शपथ दिलाने के राज्यपाल के फैसले के खिलाफ कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना की याचिका पर कोर्ट ने सोमवार को सुनवाई पूरी कर फैसला सुरक्षित रख लिया था। सोमवार को करीब 2 घंटे इस मामले में अदालत में तीखी बहस छिड़ी, जिसके बाद अदालत ने इस पर मंगलवार को फैसला सुनाने का आदेश दिया। एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना की ओर से मांग की जा रही थी कि 24 घंटे के अंदर फ्लोर टेस्ट किया जाए। Maharashtra के राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari ने Maharashtra की Devendra Fadnavis सरकार को बहुमत साबित करने के लिए 14 दिन का समय दिया था। इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट से झटका लगा है। अब फडणवीस सरकार को बुधवार शाम 5 बजे Maharashtra विधानसभा में बहुमत साबित करना होगा। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप हमारी वेबसाइट reportsindia.in पर विजिट कर सकते हैं।